ओम शांति, आप सबको स्वागत है। आज हम कर रहे हैं कल की रिकॉर्डिंग जो कि है 26 सितंबर की, जो कि मिस आउट हो चुकी है और आपको ये बहुत जल्दी मिल जाए, मेरी ये दुआ है आपको सुनने के लिए मिले बहुत फटाफट, ताकि आप भी इन चीज़ों के ऊपर सोचें और अपने मन और बुद्धि को एकाग्र करें और शांति से भर जाएं और साथ ही साथ खुशियाँ भी बढ़ाएं अपनी। आज परमपिता परमात्मा बात करते हैं कि हम ये जो कर्मेंद्रिय है ना हमारी, ये जो आँख होगी, नाक होगी, मुख हो गया, हाथ हो गया, इसको हम किस तरीके से अच्छे कर्मों में इस्तेमाल करें, क्योंकि ये जो कर्मेंद्रियाँ हैं इनसे हमारा अटैचमेंट अगर हो गया, अगर हम मुख से गालियाँ दी, किसी को बुरा बोला, तो एक चीज़, एक लॉ है कि शरीर छोड़ते समय, वो तो आपको भी छोड़ना, मुझे भी छोड़ना है, ये मुख जो है, ये जो एनर्जी है वो छोड़ने नहीं देगी। आंखों से किसी के बारे में गलत देखा या गलत उनकी गलत नज़र से देखा आपने किसी को, बुराइयां देखी, तो आपकी आंखों से आपकी एनर्जी रिट्रैक्ट करना, वापस लेके जाना और कंसंट्रेट होकर के आत्मा के फॉर्म में यहाँ से निकल जाना, उसमें थोड़ी दिक्कत होती है। सिंपल सी चीज़ है, कई लोगों को शरीर छोड़ने में बहुत पीड़ा होती है। वो पीड़ा क्यों होती, कैसे होती है, वो तो आप मुझे कांटेक्ट करके भी पूछ सकते हैं, और नहीं तो आप ब्रह्मा कुमारी सेंटर में भी जाकर के पता कर सकते हैं भाई, क्योंकि शरीर तो हर किसी को छोड़ना है एंड खुशी खुशी छोड़ना है कि दुखी दुखी होकर के छोड़ना है, वो डिपेंड करता है कि हमारे 5 सेंसेस के ऊपर, 5 कर्मेंद्रियों के ऊपर हमारा कितना कंट्रोल है। तो परमात्मा कहते हैं अकालतख्त पर बैठकर कर्मेंद्रियों को सदा श्रेष्ठ कर्म कराने वाले कर्मयोगी भव। अभी अकालतख्त कौन सा हो गया? हर आत्मा का अपना अपना तख्त है। अकाल मतलब जिसको काल नहीं खा सकता, मृत्यु नहीं आ सकती। तो ऑब्वियसली आत्मा को मृत्यु आ नहीं सकती है। आपके अंदर भी आत्मा है, मेरे अंदर भी आत्मा है, लेकिन क्या आपको पता है कि आप ही आत्मा हैं, आप ही वो इन्फिनाइट एनर्जी है, इन्फिनाइट सोर्स हैं, इन्फिनाइट इनविजिबल एनर्जी हैं, जिसको कि देखा नहीं जा सकता लेकिन महसूस करा जा सकता है। जैसे कि आप प्रेम को देख नहीं सकते, शांति को देख नहीं सकते, लेकिन महसूस कर सकते हैं। उसी तरीके से आप आत्मा को देख नहीं सकते लेकिन उसको महसूस कर सकते हैं अपनी फीलिंग्स के थ्रू। जितनी प्योर आपके अंदर फीलिंग्स होंगी, जितने अच्छे ऊंचे कर्म होंगे आपके, उतना आप अपने साथ क्लोज होगे, आप अपने रियल सेल्फ के साथ क्लोज होगे, आप अपने रियल आइडेंटिटी के साथ क्लोज होगे, जो कि आत्मा है। तो परमात्मा कहते हैं कर्मयोगी वह है जो अकालतख्त नचीन अर्थात स्वराज्य अधिकारी, मतलब कि आप यहाँ पर बैठ करके फोरहेड के बीच में, यहाँ से 2 इंच अंदर ब्रेन के नीचे स्पेस एलिमेंट में बैठे हो, आइज के पीछे बैठे हो, आकाश तत्व में बैठे हो, आप एक छोटी सी बिंदी प्रकाश आत्मा हो, एनर्जी हो, और वहां पे बैठ करके आप आंखों से देख रहे हो, कानों से सुन रहे हो, मुख से बोल रहे हो और सब कुछ ग्रहण कर रहे हो। आत्मा ही सारा ज्ञान ग्रहण करती है क्योंकि आत्मा ही कर्म करती है, और एक शरीर छोड़ दूसरा शरीर भी आत्मा ही लेती है, ना कि आपका ब्रेन। तो कर्मयोगी वह है जो अकालतख्त नशीन अर्थात स्वराज्य अधिकारी, मतलब उसका अपने आंखों, कान, मुख, हाथ, पैर पर सब पे एक राज्य है। उसको पता है कि आंखों से अच्छा देखना है, कानों से अच्छा सुनना है, मुख से अच्छा बोलना है, नहीं तो मुझे मुश्किल होगी शांति पाने के लिए।
फिर परमात्मा कहते हैं बाप अधिकारी और बाप से वर्षे के राज्य भाग्य अधिकारी हैं। परमात्मा से भी अगर हमें राइट लेना है हेवन में एंटर करने का, तो अपनी आंखों, कान, मुख, हाथ, पैर से अच्छे कर्म करने हैं राजा बन करके। तो राजा कौन? आत्मा, जो कि ब्रेन के द्वारा कर्म करवाती है शरीर के थ्रू। फिर परमात्मा कहते हैं जो सदा अकालतख्त पर बैठकर कर्म करते हैं उनके कर्म श्रेष्ठ होते हैं, क्योंकि सभी कर्मेंद्रियां लॉ और ऑर्डर पर रहती हैं। जैसे एक राजा भी अगर अपने तख्त पर ना बैठ करके उतर करके सबको मिनिस्टर्स को जाके मिले और उनको बोले ये करो वो करो वो करो, तो ठीक से सुनेंगे नहीं, ठीक से समझेंगे भी नहीं, बोलेंगे ये राजा जी नीचे क्यों उतर गए गद्दी से, इनको तो ऊपर बैठ कर भी बता सकते थे हमें, तो नीचे उतरना पड़ गया। मतलब कि आपका रिलेशनशिप आपके मंत्रियों के साथ, और यहाँ पे मंत्री हैं आँख, कान, नाक, मुख, हाथ, पैर, ये आपके मंत्री हो गए, जो कि अगर आपकी बात नहीं सुनते, नहीं देखना था लेकिन देख लिया, कान से नहीं गंदी बातें सुननी थी सुन ली, मुख से कुछ गलत नहीं कहना था लेकिन क्रोधवश होकर के आपने कह दिया। तो हम बेहद हैं। अगर मैं अपने आप को आत्मिक स्वरूप में सोचूं तो मुझे और मेरी आइडेंटिटी जो है वो चीज़ों से नहीं है। अगर चीज़ों से है, वस्तुओं से है, धन दौलत से है, रंग रूप से है, तो हो सकता है थोड़ी देर बाद में ये चीज़ें ना हो तो चिड़चिड़ापन आए, फ्रस्ट्रेशन आए, इरिटेशन आए, jealousy हो, तो फिर मैं औरों का भला कैसे कर पाऊंगी आत्मा? आप भी कैसे कर पाएंगे? क्योंकि हम लिमिटेड हो जाते हैं, हद में आ जाते हैं। लेकिन अगर आप अपने आप को बेहद समझते हैं, मैं एक आत्मा हूँ, बेहद की आत्मा हूँ, और मैं बेहद होकर के मेरी आइडेंटिटी मेरी चीज़ों के हिसाब से नहीं है, मेरी आइडेंटिटी मैं औरों को कितना भला कर सकता हूँ। कौन सा भला? धन देने वाला भला नहीं, खान पान खिलाने वाला भला नहीं, उससे भी ऊंचा। वो तो आप एक दिन खिलाओगे, 2 दिन खिलाओगे, 10 दिन खिलाओगे, 15-20 दिन खिलाओगे, उसके बाद में क्या करोगे आप? तो आत्मा आंखों से अच्छा देखे, कानों से अच्छा सुने, मुख से अच्छा बोले और हाथ पैर से अच्छे कर्म करे, और ताकि दूसरों को सुख दे पाए। सुख को आप खरीद नहीं सकते हो, टेस्ट नहीं कर सकते हो, देख नहीं सकते हो, महसूस कर सकते हो। तो सुख अच्छा बिस्तर, अच्छे गिफ्ट वाला नहीं, अच्छी बातों वाला। फिर परमात्मा कहते हैं अकालतख्त पर बैठकर कर्म करते हैं उनके कर्म श्रेष्ठ होते हैं, क्योंकि सभी कर्मेंद्रियां लॉ और ऑर्डर पर चलती हैं। अगर कोई तख्त पर ठीक ना हो तो लॉ और ऑर्डर चल नहीं सकता, है ना। तो तख्त नशीन आत्मा सदा यथार्थ कर्म और यथार्थ कर्म का प्रत्यक्ष फल खाने वाली होती है। उसे खुशी भी मिलती है तो शक्ति भी मिलती है। अगर आप आंखों, कान, हाथ, पैर से अच्छे कर्म करेंगे तो आपके ये स्वस्थ भी रहते हैं। आपकी आंखें स्वस्थ रहेंगी, कान अच्छे स्वस्थ रहेंगे, मुख अच्छा स्वस्थ रहेगा, गले अच्छे स्वस्थ रहेंगे, आपके सारे ऑर्गन्स अच्छे रहेंगे। लेकिन आपने किसी को दिल का दुख दिया तो आपको भी दिल का दुख मिलेगा। अगर आपको बैकग्राउंड म्यूजिक आ रहा है हथौड़े का तो don't worry, वहाँ पे आपका रिपेयर वर्क चल रहा है। एनीवेज, तो हम बात कर रहे हैं कि आपकी कर्मेंद्रियाँ, आपके ऑर्गन्स ठीक रहते हैं, आप डिपेंड करता है आप उनको कैसे यूज़ करते हो।
है ना। एक हथौड़े का भी क्या होता है, एक लिमिट होती है कि वो किस प्रकार की चीज़ को, कील को या बड़ी कील को या कोई चीज़ को ठीक कर सकता है। देखा हथौड़ा मारा हथौड़ा ही टूट गया। उसी तरीके से हाथ, मुख, कान, पैर को आप कान और हाथ पैर को ऐसे यूज़ करें आप, ताकि अच्छे कर्मों में, ताकि उनका यूज़ ठीक हो। लेकिन इनको अगर आपने गलत तरीके से यूज़ किया तो इनकी भी एक लिमिट होती है एज की, और फिर वो फिर रोना शुरू करते हैं और आपको भी रुला देते हैं। तो कर्म अच्छे करें, आंखों से, कानों से, मुख से, हाथ से, पैर से। कैसे करने वो कर्म, वो आप आकर के राजा बनकर कैसे कर्म करने आप सीख सकते हैं ब्रह्मा कुमारी में आकर के, जहाँ पर कि आपको दिखाया जाता है और सिखाया जाता है कि कर्म करने कैसे हैं। सिर्फ सिखाया नहीं, दिखाया भी जाता है। इसी के साथ ओम शांति।